हाई गाईज वल्कूम पैक आप सबीक अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है गाईज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईवस 17.1 के लेटेस्ट न्यू फीचर्स के बारे में जो कि आपको आईफोन 13 पे देखने को मिलते हैं सो चलिए बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं गाईज आज की इस वीडियो को सबसे पहले आपके एरड्रॉप में एक नया ओप्शन एड़ाउन करा गया है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सेटिंग्स में जेनरल पे एरड्रॉप में यहाँ पर आपको यूज सेलर डेटा का मोड एक देखने को मिलेगा जो की आटोमेटिकली ओन होगा जब आप अपने डिवाइस को अपडेट करोगे उसके बाद यह आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो टॉप की उपर लिखा हुआ है आउट ओफ रेंज अगर आप अपने यह ट्रॉप को एक आइफोन से दूसरे आइफोन में यूज करे हो फाइल शेयरिंग करे हो जो किसी लार्ज फाइल को तो उस कंडिशन के ऊपर अगर आप आउट ऑफ रेंज हो जाते हो तो आप इस मोड को यूस कर सकते हो जिसके साथ आपकी जो शेयरिंग है वो देखने रहेगी आपके मूबाइल डेटा को यूज करते हुए जो कि काफे ज़्यादा यूज फीचर रहने वाला है इसके साथ अपने किसी भी लार्च से लार्च फाइल को भी शेर कर सकते हो एरड्रॉप की मदद से सेलोर डेटा मोड को यूज करके तो secondly जो फीचर अड़ान करा गया है वो है आपके स्टैंड बाइ मोड में स्टैंड बाइ मोड में आपको एक निया डिस्पले का मोड देखने को मिलेगा यहाँ पर तो डिस्पले का मोड यहाँ पर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है बट जो iPhone 14 Pro और 15 Pro सीरीज हैं उन में आपको एक display का निया option देखने को मिलेगा वो option आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलने वाला है तो display के उपर tap करने पर आपको यहाँ पर तीन options देखने को मिलेगी automatically after 20 seconds or never यह जो options हैं कैसे काम करने वाली हैं अगर मानलो कि आपने अपनी standby mode के उपर set कर रखा अपने device को अगर आपको उसे बंद करना है अपनी screen को तो आपको automatically after 20 seconds को select करना है तो automatically यह जो आपकी standby mode में screen रहने वाले है अपने iPhone की automatically off हो जाएगी अगर आप उसको बंद करना जाते हो तो आपको never की उपर set करना है तो यह कुछ नए features standby mode में आपको देखने को मिलने वाले हैं iPhone 14 Pro और 15 Pro सीरीज में उसके बाद बात आती है एक नए feature के वारे में जो की आपकी music के application में add down करा गया है जैसे कि मैं अपने music के app को open करता हूँ यहाँ पर मैंने इस song को open किया जैसे यहाँ पर open करोगे अपने इस song को तो यहाँ पर आपको एक star का logo बना हुआ दिखाई देगा जैसे मैं star के logo की उपर tap करता हूँ आपको यह star का logo है वो आपके इस song को favorites में add कर देता है कुछ इस तरह का option आपको show करेगा जब आप इसकी feature को पहली बार use करोगे तो add to your favorites इसके उपर tap करने पर आप अपने music को favorites में add कर सकते हो और अपने tracks को favorites में add कर सकते हो तो guys यहां से आप अपनी playlist को edit कर सकते हो simply आपको playlist को create करने के लिए यहां पर name enter करना है कोई photo set करनी है खुद से तो आप यहां से choose photos के उपर tap करके खुद से कोई भी photo को set कर सकते हो जैसे कि मैंने इस photo को यहां पर लगाना है तो मेरे को zoom in करना है choose के उपर मैंने tap किया और यहां पर इसका name करतो और आप good to go हो अपने प्लेरिस्ट को create कर सकते हो और edit कर सकते हो 17.1 के इस नए update में साथ इसाथ lock screen में भी आपको कुछ नए changes देखने को मिलेंगे जैसे कि photo shuffle में एक नया album का option add-on करा गया है यहाँ आपको photo shuffle के उपर tap करना है यहाँ से आप specific album को select कर सकते हो album के उपर tap करो और यहाँ से आप जो भी album set करना चाते हो उस album को आपने single tap करना है album में जितनी भी photos होंगी वो आपकी यहाँ पर shuffle frequency change कर सकते हो tap की उपर set करोगे तो पस आपको single tap करना है और use के album की उपर tap करो और यहाँ पर single tap करने पर आपकी यह जो photos हैं वो यहाँ पर कुछ इस तरीके से change होने वाली है पस आपको इसे add की उपर tap कर दिना है set wallpaper as a pair करो और आप good to go हो अपने इन नए features को use करने के लिए तो यह कुछ नए features आपको iOS 17.1 के नए stable update में देखने की नहते हैं I hope आपको यह video पसंद आई होगी तो मलते हैं guys अगली video में so guys thanks of watching